Once again welcome back to my YouTube channel easy civil with Salman. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि कैसे अगर आपको किसी भी ग्राम पंचायत में पाइप लाइन का काम कराना है jal jeewan mission के अंतर्गत, तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रख के काम को शुरू करना चाहिए। अगर आप साइट engineer हैं तो आपको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, अगर आप कॉन्ट्रैक्टर हैं तो क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं कि अगर अभी आप नए हैं भाई तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। अभी कुछ वैकेंसीज आने वाली हैं jal jeewan mission के अंतर्गत, वो वैकेंसी जैसे ही आती है मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा और ये भी बता दूंगा कि उसका इंटरव्यू कहाँ पे है, तो आप वहाँ पे जाके आसानी से आप इंटरव्यू दे के जॉब पा सकते हैं। ठीक है, बहुत ही ह्यूज अमाउंट में अभी वैकेंसीज आ रही हैं इस डिपार्टमेंट में jal jeewan mission के अंतर्गत। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या देखनी चाहिए कि हमारा ये स्कीम है, ठीक है, ये ग्राम पंचायत है, इस ग्राम पंचायत का ये हमारा index plan है। ठीक, इसको हम लोग index plan बोलते हैं। ठीक है, index plan में हम लोगों को क्या-क्या देखनी रहती है कि हमें ये देखना रहता है पाइप नंबर टू, जैसे हम लोगों को ये लाइन देखनी तो ये हमारा पाइप नंबर टू है, दो सौ चौंतीस मीटर है और एक सौ चालीस एम एम इसका डाया है। ये तीन चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन रहेंगी। और चौथी चीज़ जो हमारी मेंशन रहती है वो जंक्शन, जंक्शन मेंशन रहता है, कौन से जंक्शन से आपका ये pipe, pipe स्टार्ट हो रहा है और कौन से जंक्शन पे इसका एंड हो रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ पढ़ लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको एक नोट हमारे पॉइंट होते हैं जो डिटेल्स दी गई होती है वो ये होती है कि हमारा जो ये कलर डिनोट कर रहा है, ठीक है, ये तिरसठ एम एम के डाया को डिनोट कर रहा है। हमारा जो येलो कलर रेड कलर दिख रहा है वो सेवेंटी फाइव, ऐसे ही कुछ कलर का होते हैं, ये कहीं पे अलग-अलग कलर होंगे, उसका डेमिन जो डिटेल्स होती है, डिनोट करने का तरीका होता है वो ऐसे ही होता है। ठीक है, आगे यहाँ पे पाइप की लेइंग दी गई है, कितने मीटर की लेइंग करनी है। ठीक है, जैसे एक सौ चालीस एम एम का एक हज़ार अट्ठानवे मीटर, तो एक सौ चालीस का मेरा ये जो डाया है एक सौ चालीस यहाँ से ये इधर को, ठीक है, ये हमारा जो रहेगा वो हमारा रहेगा एक सौ चालीस का एक हज़ार अट्ठानवे मीटर। ऐसे ही तिरसठ का सेवेंटी फाइव का जो भी पाइप होगी वो पड़ेगी, जितनी इसमें दी गई है उतनी ही पाइप। यहाँ से इसको मेज़रमेंट कर लिया गया, जितनी पाइप टोटल आ रही है क्वांटिटी उस डाया की, वो क्वांटिटी यहाँ पे लिख दी जाती है। ठीक है, उसके बाद आपको ये दिखाया जाए दिखाया गया है स्लो वॉल वगैरह दिया गया है कि यह डोमिनेशन होता है, इसका जो डिनोट किया जाता है वो ये है। ये एक छोटा सा हमारा की प्लान दिया गया है, लेकिन इसको हम लोग नहीं देखते हैं। ठीक, उसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमारा इसमें रोड लेंथ टाइप दिया गया है कि कौन सा डिटेल्स है। ब्रिक रोड हमारी 2.262 किलोमीटर है, सीसी रोड हमारी 103 मीटर है, कच्चा रोड हमारा इतना है, बिटुमिन रोड इतनी है और पेवर ब्लॉक इतना है, ठीक। टोटल जो हमारी लेंथ है वो 3.563 का स्कोप हमारा है, साढ़े तीन किलोमीटर की ये लाइन है, ठीक है। उसके बाद हमारा कुछ और डिटेल दी गई होती है जिसमें हमारा जो मंदिर मस्जिद होता है, स्कूल्स होते हैं, ट्रीज़ होते हैं, सरकारी नल होते हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। ये चीज़ दिखने के बाद हम लोग डायरेक्ट स्टार्ट कर देते हैं काम। काम कहाँ से स्टार्ट कराना चाहिए हमें? सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं कि काम हमें वहाँ से स्टार्ट करना चाहिए जहाँ पे हमारा जो आ, तो काम स्टार्ट कराने से पहले सबसे पहले हमें चेक करनी चाहिए जो चीज़ रहती है वो हमारा इसका डीपीआर। इस ग्राम पंचायत का एक डीपीआर भी आता है जिसका मतलब होता है डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट। उसमें क्या होता है कि पाइप नंबर टू जैसे इसमें दिया गया है वैसे उसमें भी दिया गया होगा। इस index plan में हमें गलतियाँ मिल सकती हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा जो पाइप नंबर दो है वो दो सौ चौंतीस मीटर एक सौ चालीस एम एम डाया का है, लेकिन अगर हमारा डीपीआर में इसकी जगह 140 का डाया की जगह पे हमारा 110 का डाया मिल रहा है या 160 का डाया मिल रहा है तो हमें एज पर डीपीआर ही काम कराना है, ठीक है। index plan गलत हो सकता है बट आपका डीपीआर गलत नहीं होगा। तो उससे पहले सारी लाइनें आप एक बार डिटेल डीपीआर से चेक कर लीजिए, उसके बाद ही आप काम को शुरू कराइए, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या रहती है कि ये हमारा ओएचटी है, ठीक है। ओएचटी से जो हमारी लाइन जाती है हमें सबसे पहले उसी को एग्जीक्यूट कराना चाहिए। सबसे पहले हमें मेन लाइन एग्जीक्यूट कराना चाहिए, उसके बाद से हमारा जो डिस्ट्रीब्यूटरी होता है, छोटी छोटी लाइनें होती हैं, वो हमारी डलवानी चाहिए, ठीक है। तो ये डिटेल्स रहती है। सबसे पहले आपको डिटेल्स ये पढ़नी है, उसके बाद आपको हमारा जो डीपीआर रहता है उसे पढ़ना है, उसके बाद ही हमें काम शुरू कराना है, ठीक है। ये चीज़ें ध्यान रख के ही हमें काम को एग्जीक्यूट कराना है। तो अगर वीडियो समझ में आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जिसमें हम बात करेंगे jal jeewan mission के नौकरी के बारे में, कैसे आपको जॉब मिलेंगी, ठीक है। इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे और नॉलेज की वीडियो तो मैं आपको लाता ही रहूँगा। Thank you so much for watching.